दोस्तों बच्चे अपने माता-पिता के भविश्य होते हैं इसलिए हर माता-पिता अपने बच्चों के भविश्य के बारे में सोचते हैं वह सोचते हैं कि मेरा बच्चा भविश्य में बहुत तरकी करें स्कूल में उसे बहुत अच्चे गुनों से वह पास हो उसका फ्यूचर ब्राइट हो उसका दिमाग कंप्यूटर से भी तेज चले अगर आप ऐसे सोचते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत तो डेफिनेटली आपका बच्चा का दिमाख ब्रेन बहुत तेज गति से यानि कि कंप्यूटर से भी तेज चल सकता है और वह जीवन में फ्यूचर में उसका और वह जीवन में सफलता पाएगा चले तो शुरुवात करते हैं आज का टॉपिक आप ट्रेंडिंग वर्ड और वह है पैरेंटिंग टिप्स माता पिता के लिए टिप्स और वह है माता पिता हमेशा इन पांच बातों का रखे ध्यान और अपने बच्चों का कंप्यूटर से भी तेज लगेगा चलेगा दिमाख चले तो वह पांच बाते क्या है और पांच टिप्स क्या है उसके बा में हमने अक्सर देखा है कि बच्चों का बच्पन से ही IQ का मतलब Intelligent давISH correction कम होता है यांनी हर एक बच्पन का IQ Level अलग-अलग होता है किसी का कम किसी का जाता लेकिन शुरूआतfront में बच्पन में हर एक बच्पन कम ही होता है अगर उसे हम बढ़ाते हैं तो उसका दिमाग तेजगति से चल सकता है ऐसे में माता-पिता को हमेशा इन पांच बातों को ध्यान रखना चाहिए ऐसा करने पर बच्चों का IQ लेवल हमेशा बढ़ेगा यानि बच्चों का अगर IQ लेवल बढ़ता है तो हर एक बा सब्सक्राइब करने के लिए माता-पिता बच्चे के खाने पीने से लेकर उसके लिए अच्छा स्कूल खोजने और उसके लिए अच्छा माहुल तक देने की पूरी कोशिश करते हैं यह तो हर वे पाता-पिता करते हैं और लेकिन क्या आप जानते हैं कि बच्चों का स्मार्ट होना और बच्चों में IQ लेवल अच्चा होना दोनों में बड़ा अंतर है बच्चा स्मार्ट है और बच्चों का IQ लेवल इनमें डिफरंस है वो क्या है देखते हैं राइट दोनों में बड़ा अंतर है IQ का मतलब होता है intelligent quotient यानि यह एक बच्चे को दुसरे बच्चों से अलग बनाता है कई शोध यानि कई scientific इसमें research किये गए उनमें यह पाया है कि अगर बच्चपन सही कुछ बातों का ध्यान रखा जाए बच्चे के बारे में तो बच्चों का IQ लेवल बढ़ाया जा सकता है आई यह जानते है आखेर वो कौन सी बात है बच्चपन से रहे इन पाच बातों का ध्यान बच्चों को प्यार और सम्मान दे देखिए यह बहुत चोटी सी आपको लगेगी लेकिन बहुत इंपोर्टन्ट है, बच्चों को प्यार और सम्मान दे, उनके सामने कभी भी अभद्र भाशा का इस्तिमान न करे और नहीं उन्हें मारे और पीटे, नेक्स्ट, बच्चों को प्राकृतिक चीजों और नियमों के बारे में बताई, यानि जो नैचरल थिंग से उनको उनका एक्सपिरेंस उन्हें दिलाए और उन्हें ज्यादा से ज्यादा प्रकृतिके बीच समय बिताने दे, नेचर में उन्हें खेलने खुदने दिजिए, उनके पास हमेशा मोबाइल मत दिजेगा, यह बहुत इंपोर्टन बा वाइटी क्यों होता है, सफेदी क्यों होता है, जो इस तरह से अलग-अलग क्वेश्चन वो पूछते तो उनका क्वेश्चन का जवाब आप वज्यानिक तरीकों से सही सही दे, ऐसा मत सोचे कि छोटा बचे कुछ भी पूछता रहते हैं उसको इग्नोर करें, ऐसा मत किज करें कि वो जब आप से बात करें तो वो भी आपकी आखों में देख रहा हो, यह उसके आखों में आखें देकर उसे बात किजिए, इंस्ट्रुमेंट बजाना सीखिए, यह बहुत आपको अलग सची बात लगेगी, बच्चे की दिमागी विकास के लिए, सोचिए यहां क् इसके लिए आप अपने बच्चों को गिटार, सितार, हर्मोनियम जैसे कोई भी वाद्दी यंत्र बजाना सीखिए, हमें पता नहीं था, बच्चों किसी तरह की भी डिफरेंट टैपस जो इंस्ट्रुमेंट है, मुजिकल इंस्ट्रुमेंट उन्हें सीखाई है, और खेल सीखाई, उसे खेलने, स्पोर्स, स्पोर्स में इंट्रेशन क्रियेट कीजिए, बच्चों के मानसी का और इशारेरी की विकास के लिए उनका खेलना भी जरूरी है, कई बार बच्चे खेल खेल में ही कई तरह की चीज़े सीख जाते हैं, तो अगली बार अपने बच्चों के एकसाइटमेंट और IQ लेवल बढ़ाने के लिए आप भी उसके साथ खेलिए, उसमें पार्टिसिपिट हो जाईए, गनित के सवाल हल कीजिए, बच्चे से खेल-खेल में टेबल, जो गनि मैथमेटिकल टेबल होते हैं, या जोड घटा वाले, माइनस प्लस घटा वाले स करने से बच्चे का IQ लेवल काफी बढ़ जाएगा, इसके अलावा आजकल माता पिता अपने बच्चों के IQ लेवल बढ़ाने के लिए, अबेकस का भी सहरा लेते हैं, अबेकस मैथमेटिकल टिप्स जो होती हैं, डीप ब्रीदिंग, जैसे कि हम मेडिडिशन में करते हैं, डीप ब्रीदिंग सबसे अच्छे ब्रेन हैक्स में से एक है, ब्रेन का डेवलाप करने के लिए डीप ब्रीदिंग यानि एक तरीकी मेडिडिशन और हमें सांसों पर ध्यान रखना यह उन्हें सिखाई हैं, गहरी सांस लेने से मन में अच्छे विचार पैदा होते हैं, इ इसके लिए नियमित रूप से रोजाना सुबह या शाम दस से पंदरा मिनिट बच्चे के साथ गहरी सांस लेने का अब्भास जरूर कीजे, आप बच्चों के साथ बैठिये, उसके साथ पांच या दस मिनिट टक मेडिशन कीजे, उनको सीकाई किस तरह से हमारे सांसों के पर कॉंसेंटरिट किया जा सकता है, और आखिर का टिप्स नंबर फाइव और वो है माइंड गेम्स का सहारा लेना, बच्चों को आईक्यू लेवल बढ़ाने के लिए उनके साथ दिमाग तेज करने वाले खेल, जैसे चेस खेले जाते हैं, जैसे गेम्स बच्चों को मांस कि दिमाग तेज करने के लिए यूस करते हैं, तो डेफिनेटली आपका बच्चा का दिमाग आईक्यू लेवल बढ़ेगा, तो दोस्तों मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए ये आप कमेंट बाक्स पर लिख कर जरूर बताएगा, विश यू गुट डे, टेक केर, टेंक यू बड़े मच्च